हेलो हाय नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका फिर से एक बार SUPER MCK यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा, आज से दो दिन पहले हम एक वीडियो बनाए थे और उस वीडियो में आपको नियोजित karyapalak sahyak के बारे में बताए थे कि उन लोगों का एग्जाम हुआ और आज से लगभग जिस दिन एग्जाम होने वाला था उस दिन भी आपको बताए थे कि karyapalak sahyak का एग्जाम किस प्रकार से होगा, कैसे होगा, क्वेश्चन का लेवल क्या होगा, सारा कुछ बताए थे आपको। तो अगर ये दोनों वीडियो नहीं देखे हैं अभी तक तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप जाकर के वीडियो देख लीजिएगा। लेकिन आज के बारे में बताने वाले हैं आपको, जो भी नियोजित karyapalak sahyak हैं उनका एग्जाम तो हो गया और आगे भी एग्जाम होगा, लेकिन उसका cutoff क्या होगा, इन सब सारी बातों को इस वीडियो में बताने वाले हैं, जिसका कि ऑफिशियल नोटिस भी जारी हो चुका है। इसके लिए आपको एक ऑफिशियल लेटर पर ले चलते हैं और वो ऑफिशियल लेटर देखिए यहाँ पे दिखाते हैं आपको। ये लेटर आपको दिखाई दे रहा होगा, थोड़ा सा बड़ा करते हैं आपको दिखाई दे अच्छे से। अगर इसमें नहीं दिखाई दे रहा तो यहाँ पे थोड़ा सा दूसरा लेटर आपको दिखाते हैं इसी में। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है bpsm और यहाँ पे सामान्य प्रशासन विभाग और इसके प्रेषक सतीश रंजन सिन्हा, विशेष कार्य पदाधिकारी। और यहाँ पे तारीख देख सकते हैं, यहाँ पे तेईस नौ दो हज़ार इक्कीस, यहाँ पे तारीख देखिए तेईस नौ दो हज़ार इक्कीस का लेटर निकला हुआ है। और यहाँ पे प्रबंध निदेशक बेल्ट्रॉन को ये लेटर लिखा हुआ है। इसके बाद विषय में अगर बात कर लें तो संविदा पद, संविदात्मक पद पर नियोजित एवं कार्यरत karyapalak sahayaकों की दक्षता परीक्षा के संबंध में, यानी कि जो भी संविदा पर नियोजित karyapalak sahyak हैं उसके एग्जाम के बारे में जो दक्षता परीक्षा है उसमें क्या उसका cutoff होगा उसके बारे में है। और जो भी बेल्ट्रॉन के कैंडिडेट हैं जो पहले से एग्जाम दे चुके हैं उनको भी ये वीडियो देखना चाहिए कि इसके इनके जो cutoff है उनको यहाँ पे कुछ अलग दिया गया है। और यहाँ पे अगर cutoff की बात कर लें तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि यहाँ पे वीडियो लंबा ना हो इसलिए थोड़ा शॉर्टकट में बताते हैं आपको। यहाँ पे लिखा हुआ है कि दक्षता परीक्षा में उत्तीर्णता का स्तर बेल्ट्रॉन के कार्यरत डाटा एंट्री ऑपरेटर के समरूप यथा, यानी कि जो भी इनका cutoff होगा वो बेल्ट्रॉन में डाटा एंट्री ऑपरेटर में जो कार्यरत डाटा एंट्री ऑपरेटर हैं उसके समरूप होगा। और एमसीक्यू में 30% तथा अंग्रेजी टाइपिंग में 25 वर्ड पर मिनट या हिंदी टाइपिंग में बीस, 20 वर्ड पर मिनट निर्धारित किए जाने के बिंदु पर सहमति प्रदान की जाती है। यानी कि ये जो सहमति है जो मिल चुका है। और आपको पता होगा कि जो लोग बेल्ट्रॉन का एग्जाम दिए थे उनका जो है 50% लाना अनिवार्य था और उसके बाद अंग्रेजी में 30 का था और हिंदी में 25 का था। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं इनका इन लोगों के लिए cutoff कम कर दिया गया है। और यहाँ पे विश्वास भाजन में देखिए सतीश रंजन सिन्हा विशेष कार्य पदाधिकारी और तेईस नौ दो हज़ार इक्कीस का ये अपडेट है। और ये सभी जिला पदाधिकारी को ये सूचनार्थ कर दिया गया है। तो आप लोगों को पता चला गया होगा कि जो भी karyapalak sahyak नियोजित हैं तो उनका एग्जाम जो भी होगा तो उनका cutoff काफ़ी कम होने वाला है। दोस्तों अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आगे भी इसी प्रकार का अपडेट आपको लाते रहेंगे और सबसे पहले आपको अपडेट करेंगे। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।